हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी लोगों का Highway classes पर। आज हम लोग Mensuration से पार्ट नंबर फाइव डिस्कस करेंगे और आपके साथ चार पार्ट डिस्कस किए। बहुत ही अच्छा लगा आपको पढ़ाकर और आपने जो कमेंट्स किया उनको देखकर और सुनकर, ठीक है। आप अच्छे अच्छे प्यारे प्यारे कमेंट्स करते हैं, कभी कभार मन करता है मैं उनको शेयर भी करूं तो मैं शेयर भी कर देता हूं कभी कभार, ठीक है। तो जिसके बहुत ही प्यारे अच्छे कमेंट लगते हैं और जो पढ़ने में रुचि रखता है, जिसको बातें समझ में आती हैं। तो चलिए आइए आज हम लोग डिस्कस करेंगे ऑल अबाउट स्क्वायर, यानी कि जो भी जानेंगे हम वर्ग के बारे में जानेंगे। कुछ क्वेश्चन हम आपके साथ ऐसे डिस्कस करेंगे जो वर्ग और आयत को जोड़ देगा, जो वर्ग और समबाहु त्रिभुज या त्रिभुज को जोड़ लेगा। कहने का मतलब है कि हम लोग त्रिभुज भी पढ़ चुके हैं, आयत भी पढ़ चुके हैं और अब आज डिस्कस करेंगे वर्ग, ठीक है। तो एक चीज़ और ध्यान रखना है, सभी को 360 पे फिक्स कर लेना। एक क्वालिटी होती है वीडियो क्वालिटी 360 पर बहुत बेहतरीन दिखता है, कम एमबी यूज होती है, साथ साथ में आप उसको लगातार देख सकते हैं, ठीक है, और फंसेगा नहीं ज़्यादा आपका, ठीक है, 360 पे अच्छी क्वालिटी में, ठीक है। और एक चीज़ और ध्यान रखना है, जो आपने सब्सक्राइब किया है आप उसको ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक करना, क्योंकि जब भी वीडियो आए तो नोटिफिकेशन आपके तक पहुंच जाए। कभी कभार यूट्यूब नोटिफिकेशन नहीं भेजता है, इसके लिए आप हमारे Highway classes जो टेलीग्राम ऐप है उस ग्रुप पे जुड़ जाइए, ठीक है। नहीं आता है जुड़ना तो आप हमें व्हाट्सएप करिए हमारे निन्यानवे पैंतीस डबल जीरो बारह पच्चीस पर, हम आपको जोड़ देंगे, ठीक है। तो चलिए आइए डिस्कस करते हैं। आज जो भी हम पढ़ेंगे वो वर्ग के बारे में पढ़ेंगे, स्क्वायर के बारे में पढ़ेंगे। और वर्ग क्या होता है आप सभी लोग जानते हैं। वर्ग एक ऐसी आकृति है जिसकी प्रत्येक भुजा बराबर होती है, ठीक है, और इसका प्रत्येक कोण 90 डिग्री का होता है। और आप सभी जानते हैं कि चतुर्भुज के चारों कोणों का योग 360 होता है। यहाँ पर वर्ग है, वर्ग का सभी कोण क्या होगा, बराबर होगा, 90 डिग्री का होगा। साथ साथ में इसके दो विकर्ण होते हैं, दोनों विकर्णों की जो लंबाइयां हैं वो भी समान होंगी, ठीक है। जैसे एक विकर्ण है एसी, एक विकर्ण है एसी और ये बराबर होगा किसके, बीडी के। और ये जो विकर्ण है ये आपस में समद्विभाजित, समद्विभाजित करते हैं। और ये जो विकर्ण है ये आपस में 90 डिग्री पर बाइसेक्ट करते हैं, at the point of 90 degree, ठीक है, 90 डिग्री पर बाइसेक्ट करते हैं, 90 डिग्री पर काटते हैं।
ठीक। और इस विकर्ण की लंबाई अगर पूछोगे तो जैसे ये भुजा ए है, ये भुजा ए है, हम पीछे भी आपको सिखा चुके हैं, ये एक 90, ये एक 90 डिग्री का कोण है। और अगर हम बात करें ए बी सी त्रिभुज जैसा बन रहा है और ये त्रिभुज है समद्विबाहु समकोण। अगर आपको याद हो समद्विबाहु समकोण का विकर्ण क्या था, ए रूट टू था, वही यहाँ पर भी रहेगा ए रूट टू। नहीं है, अगर आप डायरेक्ट इस लेक्चर को देख रहे हो, मत देखो भाई मेरे, मत देखो, सबसे पहले मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिए, part number first and second and third and fourth and fifth, फिर देखो आकर, ठीक है, फिर आप यहाँ पर आना, तभी सीक्वेंस में समझ में आएगा, ठीक है। और बहुत ही अच्छे से आपकी एडवांस मैथ अच्छी होने वाली है, मुझे उम्मीद है। ए रूट टू यहाँ पर इसका विकर्ण हो गया, ठीक। अब बात कर लें इसके परिमाप की। परिमाप किसी का हो, मैंने बताया था परिमाप का मतलब होता है सभी भुजाओं का योग। यहाँ चतुर्भुज है तो चतुर्भुज की चारों भुजाओं का योग, और भुजाएं सभी बराबर है, इसलिए इसका जो परिमाप होगा वो होगा फोर ए, फोर ए परिमाप होगा। और इसका जो क्षेत्रफल होगा, ये बातें हो सकती हैं आपको पता हो, ठीक है। भुजा स्क्वायर, परिमाप क्या होता है, सॉरी परिमाप फोर ए और क्षेत्रफल होता है भुजा स्क्वायर, लेकिन जो क्वेश्चन लगाएंगे वो बड़े दमदार लगाएंगे, ठीक है। क्षेत्रफल ए स्क्वायर हो जाएगा, ठीक। एक चीज और ध्यान रखो, क्षेत्रफल ए स्क्वायर है और क्षेत्रफल इसका एक और होता है, वो हम आपको बता दें, एक बटे दो विकर्ण का स्क्वायर, डी होता है विकर्ण, डी मीन्स डायगोनल, विकर्ण होता है जिसको डी से रिप्रेजेंट करते हैं। दोनों विकर्ण बराबर हैं इसलिए डी का स्क्वायर, अगर अलग अलग होते तो D one into D two, जैसा कि समद्विबाहु त्रिभुज, जैसा कि आप समचतुर्भुज में पढ़ेंगे, ठीक है, तो वहां पर विकर्ण अलग अलग होंगे, यहाँ विकर्ण समान है इसलिए स्क्वायर कर दिया, डी वन डी टू नहीं किया गया। अच्छा, ये अब ध्यान रखना, ये यहीं से बना है फार्मूला, ये बेसिक बात थी जो हर स्टूडेंट को आनी चाहिए। मिटाते हैं, कुछ केसेस हैं वो भी हम आपके साथ डिस्कस करते हैं, एक दो पॉइंट है, ज़्यादा नहीं। मिटाए, ओके डन। नोट करना है और सभी को अपना एक रजिस्टर मेंटेन करना है, फेयर, बढ़िया साफ सुथरा पेज होना चाहिए, ठीक। भले बीस रुपए का हो, उसे कोई मैटर नहीं करता है, पेज साफ होना चाहिए और केवल एडवांस की कॉपी होनी चाहिए, उसमें लिखा होना चाहिए advance maths by Atul sir, या अपना जो भी Highway classes जो भी लिख लो, और वो अपना थ्योरेटिकल बना लेना, उसमें विद क्वेश्चन के नोट करना है, क्योंकि जितना लिखोगे उतना ही दिमाग में सेव होगा। अब मान चलते हैं ये हमारे पास एक वर्ग है और इस वर्ग के अंदर एक वृत्त है और इस वृत्त की त्रिज्या आपसे पूछ सकते हैं। इस वृत्त की त्रिज्या क्या, इस वृत्त का क्षेत्रफल, इस वृत्त के परिधि या परिमाप, परिधि जो भी पूछना चाहें वो पूछ सकते हैं, लेकिन पूछ वृत्त का तभी आप कुछ बता सकते हो जब आपको त्रिज्या पता हो। इसलिए त्रिज्या क्या होगी, अब देखना यहां से यहां तक की दूरी आर है, यहाँ से यहाँ तक की भी दूरी आर होगी। अच्छा, ये एक वर्ग था तो वर्ग की प्रत्येक भुजा क्या थी, बराबर। ये नौ नहीं ए है, ठीक है। वर्ग की प्रत्येक भुजा क्या होती है, बराबर ए है मैंने हमने। अब देखना यहाँ से यहाँ तक की दूरी ये ओ है, यहाँ से यहाँ तक की दूरी को टू आर कहते हैं, क्योंकि ये वृत्त का परिधि है और परिधि टू आर होता है, सभी लोगों को पढ़ा हो, सॉरी व्यास है ये, व्यास यहाँ पर टू आर होता है, सभी लोगों को पता होगा। केंद्र से कहीं पर वृत्त में टच कर रहा हो केंद्र से तो उसको त्रिज्या कहते हैं। तो यहाँ से यहाँ तक आर, यहाँ से यहाँ तक आर, लेकिन यहाँ से यहाँ तक कितना टू आर, और यहाँ से यहाँ तक की भुजा ही है वर्ग की, और जो ये ए है, इसका मतलब हम लोग कह सकते हैं टू आर बराबर ए, मतलब ये दो आर है और जितनी दो आर की लंबाई है उतनी ही ए की लंबाई है, तो दो आर बराबर ए, तो आर बराबर हो जाएगा ए बाई टू। तो ये आप याद रखो, वर्ग के अंतःवृत्त की त्रिज्या, वर्ग के अंतःवृत्त की त्रिज्या, ठीक है, क्या होती है, आर बराबर ए बाई टू होती है। सेम इसी पैटर्न पर एक वर्ग है हमारे पास और इस वर्ग के बाह्य वृत्त की त्रिज्या आपसे पूछी जा सकती है। अब अगर आप यहाँ केंद्र से इस पर टच कराने की कोशिश करोगे तो वर्ग को पार कर जाएगा, यहाँ पर सही मायने होगा इधर को टच कराया जाए, इसको कैपिटल आर कहते हैं, और जितना ये होगा उतना ही होगा, ये भी आर होगा। इसको वृत्त की ये परिधि रहेगी, यानी सॉरी व्यास ही रहेगा टू आर, लेकिन ये टू आर पता किसके बराबर होगा, ये टू आर बराबर होगा विकर्ण के बराबर, वर्ग के विकर्ण के बराबर, क्योंकि चूंकि यहाँ से यहाँ तक का एक वर्ग विकर्ण है और वर्ग विकर्ण होता कितना ए रूट टू, मतलब ए रूट टू, तो आर बराबर हो जाएगा ए रूट टू बटे में टू, है ना, दो से भाग करेंगे तो आर बराबर यहाँ से हो जाएगा। अब देखना ए रूट टू तो ऐसे रहने दो, ये दो को पता क्या लिख सकते हैं, दो को हम लोग लिख सकते हैं रूट टू रूट टू, मतलब अंडर रूट दो अंडर रूट दो, तभी तो दो होता है, अंडर रूट दो अंडर रूट कट जाएगा, आर बराबर आएगा आपका ए बाई रूट टू। तो बस ये आपके दो सोल्यूशन आ गए। ये आ गए वर्ग के, वर्ग के बाह्य वृत्त की त्रिज्या, बाह्य वृत्त की त्रिज्या है ये, वर्ग के बाह्य वृत्त की त्रिज्या, ये आर बराबर है ए बाई रूट टू, ठीक है, ए बाई रूट टू। बहुत ही कॉन्सेप्चुअल तरीका है यहाँ पर। अच्छा, इसमें अगर अपना अनुपात निकाल लें, वर्ग वही रहेगा, मान लेते हैं एक वर्ग है जिसकी भुजा ए है और इसके अंतर्वृत्त और परिवृत्त की त्रिज्या का अनुपात क्या होगा, तो मतलब आर अनुपात बड़ा आर निकालें तो ए बाई दो अनुपात ए बाई रूट टू, ठीक है।
अब देखना ये लिखा हुआ ए बाई रूट टू और ये है ए बाई दो, तो मतलब अब सम, इधर समझो ए बाई दो को हम ये भी लिख सकते हैं ए बाई रूट टू गुणे ए बाई रूट टू, गलत हो जाएगा, ऐसे ऐसे लिख सकते हैं भाई। ए ए एक कम ए रहेगा और नीचे अंडर रूट दो अंडर रूट दो रहेगा, मतलब इस चीज़ को हम ऐसा लिख सकते हैं। तो हम ऐसे ही लिखने जा रहे हैं, ठीक है। यहाँ पर हम ए बाई दो को हम पता क्या लिखेंगे, इसको हम लो, लोग लिखेंगे ए बाई रूट टू गुणे में एक बटे रूट टू, ठीक, अनुपात ए बाई रूट टू। अब A by root two A by root two cut जाएगा, बचेगा हमारे पास एक बटे रूट टू अनुपात एक। अब इसको सही करके लिखेंगे तो ये हो जाएगा एक अनुपात रूट टू। अब काफ़ी बच्चों को यहाँ दिक्कत हो सकती है, तो कुछ नहीं होता, जो बटे में होता है उसकी गुणा हो जाती है यहाँ पर ए बाई रूट एक बटे रूट टू यानी कि अंडर रूट दो। यानी कि आप सीधे याद रखना, जो इसके अंतःवृत्त और परिवृत्त की त्रिज्या में अनुपात होता है वो एक अनुपात अंडर रूट दो होता है। भुजाएं चाहे जितनी हो, भुजा से यहाँ कोई फर्क पड़ने वाला नहीं है। भुजा चाहे चौदह हो, पंद्रह हो, पचास हो, सात हो, बीस हो, चालीस, पचास, सौ, पाँच सौ, हज़ार, दो हज़ार, जितनी भी भुजा हो हो जाने दो। लेकिन अगर आपको वर्ग के अंतःवृत्त और परिवृत्त की त्रिज्या का अनुपात पूछेंगे तो आपको ये फिक्स है एक अनुपात अंडर रूट दो। जिस प्रकार समबाहु त्रिभुज के जिस प्रकार समबाहु त्रिभुज के अंतःवृत्त और परिवृत्त की त्रिज्याओं का अनुपात फिक्स है वो एक अनुपात दो था, इसी प्रकार यहाँ पर भी फिक्स है, ठीक है। तो ये थ्योरी थी जो हमने आपके साथ डिस्कस की। आप अच्छे से लिख देना, ये जो गुणा भाग हमने इधर आपको करके दिखाया है कोई लेना देना नहीं है, डायरेक्ट आपको याद करना है, बशर्ते आपको पता होना चाहिए बैकग्राउंड में भाई मेरे क्या हो रहा है। अगर ये चीज़ पता कभी और भूल जाते हो, दरअसल देखो पूरा जैसे ये पता नहीं है कि गड्ढा कहाँ है, तो हम चलेंगे तो हो सकता है चोट लग जाए। लेकिन अगर हम आप देखते होंगे कई बार पता होता है कि भाई जब हम अपने परिचित रोड पर चलते हैं तो हमें पता होता है इस गांव के बाद में एक ऐसा ब्रेकर आता है जो बहुत बड़ा है, तो हम अपनी बाइक को ब्रेकर आने से पहले ही स्लो कर लेते हैं। होता है कि नहीं होता है? इसीलिए हम आपको पहले ही दिखा रहे हैं ये सारी चीज़ें, पता करा रहे हैं कि ये यहाँ से आई है, तो आपको पता हो जाएगा भाई ये चीज़ यहाँ पर आ रही तो कैसे निकलना है यहाँ से, ठीक है। तो चलिए हम यहाँ से मिटाते हैं इसको, आप उम्मीद है नोट करके अच्छे से लिख लेंगे। अब हम आपके साथ क्वेश्चन डिस्कस करेंगे जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है। Maths depend on question practice, practice makes man perfect, यानी कि मैथ्स जो डिपेंड करती है वो क्वेश्चंस पर डिपेंड करती है, और प्रैक्टिस अगर क्वेश्चन की करेंगे तो आप अच्छा मैथ कर लेंगे, और प्रैक्टिस से गधे भी जो है घोड़े बन सकते हैं, ठीक है। चलिए देखते हैं पहला क्वेश्चन।
ठीक है, देखो Mensuration हम डिस्कस कर रहे हैं, हम क्वेश्चन को नंबर देते जा रहे हैं कि कितने क्वेश्चन हमने प्रैक्टिस कराई है विद थ्योरी के। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर आज जो है वो 31 है, तो आप इसी सीक्वेंस से देखिए जहाँ से क्वेश्चन नंबर 1 मिले। लिंक है डिस्क्रिप्शन में, आप देख लीजिए क्वेश्चन नंबर 1 से। छोटे मोटे सारे क्वेश्चन हैं। एक वर्गाकार मैदान की, एक वर्गाकार मैदान के भुजा की लंबाई 125 सेंटीमीटर है। वर्गाकार मैदान का क्षेत्रफल और परिमाप ज्ञात करें। करें एक वर्गाकार मैदान है हमारे पास जिसके जो भुजा की लंबाई है ए बराबर वो 125 सेंटीमीटर है। अब इसका हमें क्षेत्रफल भी बताना है, परिमाप भी। तो वर्ग का क्षेत्रफल क्या होता है भाई? वर्ग का जो क्षेत्रफल होता है वो भुजा स्क्वायर होता है। तो मतलब ए स्क्वायर की वैल्यू पूछी जा रही है। ए का मान है 105, तो ए स्क्वायर मतलब 125 का वर्ग पूछा जा रहा है। तो 125 का वर्ग करना हो सकता है कठिन पड़े, लेकिन थोड़ा सा आप हमारे तरीके से आना, हो सकता है पहले से भी पता हो आपको। जब जिस किसी संख्या के लास्ट में 5 हो तो उस 5 का वर्ग कर दो, तो पचम पच्चीस, और जो आगे संख्या लिखी है उसके और आगे वाली से के साथ गुणा करा दो। जैसे ये 12 लिखा हुआ है तो 12 के आगे क्या आता है 13, तो 12 13 के गुणा कराओ, 12 13 के गुणा होती है 156, मुझे याद है क्योंकि बहुत बार आता है 12 13, मुझे याद हो जाएगा। 15,625 सेंटीमीटर स्क्वायर ये हो गया आपका वर्ग का क्षेत्रफल। अब आपसे पूछ रहे हैं भाई परिमाप भी बताओ, तो परिमाप जो इसका होता है वो फोर ए होता है, मतलब चार गुणे ए, ए का मान है 125, 125 की 4 से गुणा कराएंगे तो आपका आएगा 500 सेंटीमीटर। ठीक है, तो ये आपका राइट आंसर था। यहाँ पर हो सकता है किसी को नहीं समझ में आया हो गुणा, तो आप ऐसे कर लेना 125 125 पचम पच्चीस पचम पच्चीस पचम पच्चीस, इस तरीके से। ठीक है, आता है तो आप ऐसे कर सकते हो, नहीं आता है तो हम सिखा रहे हैं। देखो जैसे हमको 45 का वर्ग करना है तो 5 का स्क्वायर कितना होता है 25 लिख दिया। 4 के आगे क्या है, 4 के आगे है 5, तो 4 पंचे 20, देखो 20 25, मुझे 12 13 तक याद था, आपको यहाँ सरल लगा होगा, अभी और सरल लगेगा। जैसे आप 35 का स्क्वायर करो तो 5 का वर्ग तो 25 और 3 के आगे होता है 4, 3 चक्कू 12, मतलब आगे की गुणा करानी 12 25। अब देखो 65 का स्क्वायर, 5 का वर्ग 25 और 6 के आगे होते हैं 7, तो सात छंग बयालीस। I hope you will done it this process. तो हम, हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। चलो क्वेश्चन नंबर 32, एक वर्ग की भुजा की लंबाई 14 सेंटीमीटर है। इस वर्ग के अंदर और बाहर बनाए गए वृत्तों के वृत्तों की अंतःवृत्त और परिवृत्त की त्रिज्याओं का अनुपात ज्ञात कीजिए। क्या सवाल है, ठीक है, क्या सवाल है। ऐसा सवाल है कि घंटों नहीं सेकंड में लगेगा। कैसे देखना, अभी हमने आपको सिखाया कि भुजा कितनी भी हो और वर्ग के अंतःवृत्त और परिवृत्त की त्रिज्या का अनुपात पूछ लें, हमें याद हो गया एक अंडर रूट दो। अब जिस बंदे को नहीं पता, लगाओ कॉन्सेप्ट जो है पता है, झूमो, क्या झूमो, पूरा निकालो प्रोसेस, पहले अंतर्वृत्त त्रिज्या निकालो, परिवृत्त त्रिज्या निकालो, फिर उनमें अनुपात निकालो, फिर गुणा भाग करो, कहीं धोखे से गलती हो गई तो गए, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें करनी है। कुछ चीज़ें याद करने में भी फ़ायदा है ना, जो बच्चे टॉप करते होंगे उनको क्या होता है, कुछ चीज़ें याद होंगी, डायरेक्ट आया क्वेश्चन झड़ाम, आया क्वेश्चन झड़ाम। कुछ चीज़ें आपको भी याद है, जैसे दस परसेंट की वृद्धि, दस परसेंट की वृद्धि, पूछ लो बच्चे से इक्कीस परसेंट वृद्धि कर ले, बता देगा जो कंपटीशन की तैयारी कर रहा है एक साल से, वो भी दो साल से, तभी, ठीक है, ऐसे बता देगा, क्योंकि पता है हमको ये सारी चीज़ें, ठीक है। तो चिंता ना करना, आप इसको याद कर लो, कभी फंसोगे नहीं, ठीक है। एक अनुपात अंडर रूट दो नहीं है, अगर आपसे हमसे अंतर्वृत्त त्रिज्या निकलवाई जाती तो, तो हमें पता ही था आर बराबर होता है ए बाई टू और बड़ा आर बराबर होता है ए अपॉन अंडर रूट दो, ये हमको पता था, ठीक है। फिलहाल हम टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, अभी आपको सॉल्व करके दिखाया गया। आप ए की जगह चौदह रखोगे, सवाल यहीं पर आएगा, ठीक है, ए अपॉन ए एक अनुपात अंडर रूट दो। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री, कहा जा रहा है सोलह हजार दो सौ मीटर स्क्वायर क्षेत्रफल के एक वर्ग के विकर्ण की लंबाई क्या होगी। वाह, सवाल ऐसा ही है, मजा आ जाए। तो सोलह हजार दो सौ मीटर स्क्वायर ये क्षेत्रफल दिया गया है और हमसे पूछ रहे हैं विकर्ण क्या होगा। अब देखना कहानी कहाँ बदलती है। जैसे ही बच्चे के पास ये सवाल आता है तो बच्चा देखता है कि अरे क्षेत्रफल सोलह हज़ार दो सौ मीटर है तो क्षेत्रफल होता है ए स्क्वायर, ए स्क्वायर बराबर सोलह हज़ार दो सौ। फंसे जाओगे, लेकिन निकल भी सकते हो अगर आपका कॉन्सेप्ट अच्छा है, यहीं से निकल सकते हो। लेकिन हम आपको एक तरीका बताते हैं, हमने आपको क्षेत्रफल निकालने का एक दूसरा भी तो तरीका बताया है कि भाई क्षेत्रफल क्या होता है। क्षेत्रफल निकालने का भी हमने आपको दूसरा तरीका बताया है। क्षेत्रफल बराबर होता है एक बटे दो विकर्ण यानी कि डी का स्क्वायर, और हमसे विकर्ण पूछ रहे हैं, मतलब सीधा रिलेशन है। तो हम कह सकते हैं क्षेत्रफल की जगह पर हम लोग एक बटे दो डी यानी कि विकर्ण का स्क्वायर बराबर सोलह हज़ार दो सौ। अब ये देखो दो की गुणा इधर होगी जाके, ठीक है, तो यहाँ डी स्क्वायर बराबर हो जाएगा दो दूनी चार, दो छंग बारह, दो एक कम दो एक तीन, और ये दो जीरो तो ऐसे रहेंगे। अब डी स्क्वायर बराबर तीन सौ चौबीस मतलब 324 आपको समझ गया होगा 18 का आ रहा है वर्गमूल, तो 324 नहीं पढ़ेंगे इसको, 32,400 पढ़ेंगे। तो 32,400 का वर्गमूल नहीं आता आपको, लेकिन आपको टुकड़ों में आता है। 324 का हो गया 18 और ये 100 लिखे हैं, 100 का हो गया 10, 18 गुणे 10 मतलब 180 मीटर है, तो मीटर हो जाएगा विकर्ण की लंबाई। दिख रहा है? ओके, तो ये है विकर्ण की लंबाई। देखा आपने कैसे हमने डायरेक्ट विकर्ण से निकाल दिया है, ठीक है। तो इस प्रकार से आप समझिए, तो लग वैसे भी जाएगा, उससे कोई दिक्कत नहीं है। फिलहाल हम आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। बिना टाइम वेस्ट किए हुए आपको हम साथ हम अच्छे अच्छे क्वेश्चन डिस्कस करते हैं बिना किसी फालतू बकवास के, ठीक है। ना लाइक करो, ना सब्सक्राइब करो, ना शेयर करो, एक बार ही बोल देते हैं, अगर आपको अच्छा लगेगा तो आप खुद कर लेंगे। फिलहाल और भी बचत ये हो जाती है कि किसी के कमेंट्स नहीं पढ़ पाते हैं और किसी का रिप्लाई नहीं करते हैं। कमेंट ऑफलाइन पढ़ते हैं, जो आप वीडियो अपलोड होने के बाद जो आपने एक लाइव सेशन होता है उसमें क्या होता है, देखते रहते हैं किसने क्या दिया, जब आप फिर रिप्लाई करते हैं फिर देखते रहते हैं, वो वाली चीज़ नहीं है। अब ये आपको किसी को समस्या है तो स्क्रीनशॉट लेकर हमें सेंड कर दो और आप हमें कमेंट्स बॉक्स में बताओ कुछ पूछना हो तो हम आपका रिप्लाई देते होंगे। आपने देखा होगा कि हर बच्चे का रिप्लाई आता है, ठीक है। चलो अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर 34। वर्ग की प्रत्येक भुजा को 50% तक बढ़ाने पर नए वर्ग और दिए गए वर्ग का क्षेत्रफल का अनुपात बताइए। तो कह रहे हैं हमारे पास एक वर्ग है जिसकी हमने भुजा को 50% बढ़ा दिया, इस प्रकार जो नया वर्ग बनेगा उस जो है उसका और पुराने के साथ में अनुपात पूछें। पहले किसका पूछा गया है, आ, बढ़ाने पर नए वर्ग और दिए गए वर्ग में के क्षेत्रफल का अनुपात, नए वर्ग और दिए गए वर्ग का क्षेत्रफल का अनुपात, मतलब नए वाला वर्ग आपको पहले बताना पड़ेगा अनुपात और फिर पुराना क्षेत्रफल। तो ध्यान रखना है, थोड़ा सा कॉन्सेप्ट समझो इसका। मान लेते हैं ये कोई एक भुजा है और इसको हमको बढ़ाना है, कितना, 50% प्लस करना है, और एक हमारे पास एक बड़ा वर्ग बन जाएगा जब आप बढ़ाओगे, जाहिर सी बात है। अब मान लेते हैं इसका 50% बढ़ाओगे तो ऐसा नहीं करोगे ए गुणे पचास बटे सौ, ये तो कम हो जाएगा <laughs> भाई, ठीक है। तो देखो इसको 50% बढ़ाने का मतलब है कि ए को 150 बटे सौ करना है। अब कई बच्चे ऐसे निकालते हैं पहले 50 निकाल दो, फिर जब 50 निकल के आ जाए फिर उसको उसमें जोड़ दो। अरे ये डिप्लोमा डिग्री जो है फालतू की हो जाएगी। कैसे? अब आप ऐसा नहीं करना है, कैसे अभी हम कहें कि हमारे पास कोई वैल्यू 100 है, इसको 20% बढ़ाओ, तो बच्चे क्या करते हैं पहले 100 ऐसे 100 को 20% निकालेंगे, 20 आया, फिर वो 100 को 20 में जोड़ेंगे, ऐसा हो जाता है। लेकिन हम ऐसे बताते हैं 100 को 20% बढ़ाना है तो सीधे 120 बटे सौ कर लो, ये 120 आंसर आ जाएगा। मतलब जितने परसेंट बढ़ाना है उसको 100 में ऐड कर लो।
जैसे दस परसेंट बढ़ाना है एक सौ दस बटे सौ, बीस परसेंट बढ़ाना है एक सौ बीस बटे सौ, यहाँ हमको पचास परसेंट बढ़ाना है तो एक सौ पचास बटे सौ। अब देखना यहाँ पर थोड़ा काट के देखो, पाँच तिया पंद्रह, पाँच दूनी दस। अब देखो आप यहाँ पर अगर ए वैल्यू लेते हो तो ये तीन ए बटे दो, इसकी भुजा कितनी आएगी, तीन ए बटे दो, जो कि भिन्न में आएगी, थोड़ा बड़ा फंसे फंसे घुमा हुआ है। तो मानना ही था तो भुजा ए क्यों, दो ए मान लो, तो दो से दो कट जाएगा, तीन गुणे ए, तीन ए ये हो जाएगी और दो ये ए हो जाएगी, बस। अब हमारे से पूछा गया था नया वर्ग और पुराने वर्ग के क्षेत्रफल अनुपात, तो नए वर्ग की भुजा है तीन है तो इसका क्षेत्रफल होगा तीन तिया नौ ए स्क्वायर अनुपात। पुराना वर्ग की भुजा है दो ए, तो पुराने वर्ग का जो क्षेत्रफल होगा वो हो जाएगा four A square, A square A square तो चला गया, नौ अनुपात चार यहाँ से हमारा आंसर आ गया। कुछ भी नहीं करना था तो आप ऐसे मान लेते हैं कि पुराने वर्ग की भुजा सौ है और नए वर्ग की भुजा डेढ़ सौ हो जाएगी, हो जाएगी कि नहीं भाई, पचास परसेंट बढ़ाओगे। अब इसको थोड़ा सरल कर लो, जीरो जीरो पाँच दूनी दस, पाँच तीन पंद्रह, नए वर्ग की भुजा तीन तो क्षेत्रफल होगा तीन तिया नौ, पुराने वर्ग की भुजा दो तो क्षेत्रफल होगा दो दूनी चार। ठीक है, कभी कभार ये अनुपात डायरेक्ट दिया, ये अनुपात हम, हमसे बनवाया गया है, कभी कभार ये अनुपात डायरेक्ट दिया जाता है। जैसे कहेंगे दो वर्ग है जिनकी भुजाओं का अनुपात दो अनुपात तीन है, इसके क्षेत्रफलों का अनुपात क्या होगा, तो चार अनुपात नौ हो जाएगा। ठीक है, कभी कभार क्षेत्रफल दिया जाता है, उल्टा बैक करवा देते हैं। <laughs> चलो क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव, एक आदमी एक वर्गाकार मैदान को विकर्ण रेखीय तीन किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से दो मिनट में पार कर लेता है, मैदान का क्षेत्रफल बताइए। करें एक आदमी है एक वर्गाकार मैदान को विकर्णवत, ऐसे मान लेते हैं एक, और इसको विकर्णवत जो है, एक आदमी एक वर्गाकार मैदान को विकर्णवर विकर्ण रेखी तीन किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से दो मिनट पार कर लेता है। यानी कि जो ये विकर्ण है इसका, इसको ये तीन किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से, कितना, तीन किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से दो मिनट में पार कर लेता है। तीन किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से दो मिनट में पार कर लेता है ये वाला विकर्ण। तो इस वाले विकर्ण की अगर हमको लंबाई पता चल जाए तो हम इसके बारे में कुछ बता सकें, और इसको हमको क्षेत्रफल बताना है। इसका क्षेत्रफल आप तभी बता पाओगे जब आपको भुजा पता हो, नहीं तो फिर विकर्ण पता हो। ठीक है, तो हम विकर्ण की लंबाई निकाल रहे हैं, विकर्ण होता है एक, ये भी क्षेत्रफल, दोनों क्षेत्रफल ही हैं। तो अब देखना दो मिनट में ये पार कर लेता है। अब ये पता चले कि दो मिनट में कितनी दूरी चले गई, इसके लिए ये हिंट है। तीन किलोमीटर प्रति घंटा का मतलब होता है कि एक घंटे में बंदा तीन किलोमीटर जाएगा। तो हम ये भी तो कह सकते हैं साठ मिनट में बंदा तीन किलोमीटर जाएगा, और तीन किलोमीटर की जगह पर हम तीन हजार मीटर भी रख सकते हैं, सिर्फ मीटर, क्योंकि एक किलोमीटर में एक हज़ार मीटर होते हैं। गुणा कर दी, जीरो जीरो काट दो, ये छः से काट दो, छः पंचे तीस, और ये तो एक मिनट में बंदा पचास चलेगा, चलेगा कि नहीं? एक मिनट में पचास, तो दो मिनट चला है बंदा, तो दो मिनट में कितना चलेगा होगा? सौ। तो जस्ट हमारे पास ये जो दूरी आ गई वो सौ मीटर आ गई, मतलब ए बी सी डी इस विकर्ण की लंबाई सौ मीटर हो गया। हमसे क्षेत्रफल पूछ रहे थे, तो क्षेत्रफल होता है एक बटे दो विकर्ण का स्क्वायर, यानी कि सौ गुणे सौ कह सकते हो। दो से काट दो यहाँ पाँच, ये वाला जीरो और ये दो जीरो, और पाँच हजार मीटर स्क्वायर आ जाएगा इसका क्षेत्रफल। ठीक है, सोच लो समझ लो, किसी कोई समस्या हो तो आप ज़रूर हमें बताना, ठीक है, कमेंट्स में बताना, ठीक है, हम उस चीज़ को फिर से कहीं पर एक मतलब एक मिनट के अंदर ही कवर कर देंगे उस चीज़ को। चलो अगला क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स। कह रहे हैं नौ रुपया प्रति मीटर की दर से किसी वर्गाकार प्लाट के चारों ओर बाड़ लगाने का व्यय जो है चार सौ बत्तीस रुपये है। मतलब ये हमसे कहा जा रहा है कि एक वर्गाकार हमारे पास वर्गाकार प्लाट है और इसको चारों ओर बाड़ लगाने को चार सौ बत्तीस रुपये खर्च हो गए, चार सौ बत्तीस रुपये खर्च हो गए हैं। यहाँ से अगर कोई बंदा बाड़ लगाना शुरू करता है तो वो यहाँ से होते हुए फिर यहाँ, फिर यहाँ पर आ जाता है, तो चार सौ बत्तीस रुपये जाते हैं। और नौ रुपये प्रति मीटर की दर से, नौ रुपया प्रति मीटर की दर से, मतलब एक मीटर लगवाओगे तो नौ रुपये जाएगा और हमारे चार सौ बत्तीस रुपये चलेंगे। इसका मतलब हम जान सकते हैं हमारा कितना रुप-, कितना मीटर जो है, जो है लगा हुआ है, है ना भाई, जान सकते हो कि नहीं जान सकते हो? अच्छा, अगर हम आपसे कह दें कि पाँच रुपया देंगे, एक किलोमीटर चले जाओ भाग के, मतलब भाग के या पैदल कैसे भी जाओ, और आपने हमसे बीस रुपये ले लिए, तो आप ये नहीं कह सकते हो हम कितना किलोमीटर चले गए? बिल्कुल कह सकते हो भाई, पाँच रुपया एक किलोमीटर का हमने कहा था लेना, देंगे हम आपको, और आपने बीस रुपये हमसे लिए हैं। इसका मतलब आप हमसो, हमको बता सकते हो कि हम चार किलोमीटर गए हैं, क्योंकि एक किलोमीटर, एक किलोमीटर के तो पाँच रुपये हो गए और हम गए हैं बीस रुपये लेकर, तो जाहिर सी बात है आपने पाँच से इसको भाग कर दो, चार किलोमीटर के रुप-, चार किलोमीटर चला होगा, इसीलिए आप बीस रुपये लेके गए हो। तो यही चीज़ आपको यहाँ भी करनी है। आप हमसे चार सौ बत्तीस रुपये लेके गए और हमने कहा एक मीटर के नौ रुपये हैं, तो बताओ कितना मीटर यहाँ पर, यहाँ से यहाँ तक कितना मीटर हुआ होगा, तो आप सिर्फ नौ से भाग कर लो इसमें, नौ चौक छत्तीस, ठीक है, बचे सात नौ अठे बहत्तर, मतलब अड़तालीस मीटर हुआ यहाँ से यहाँ तक। और यहाँ से यहाँ तक की दूरी को परिमाप कहते हैं, और वर्ग का परिमाप होता है फोर ए, मतलब फोर ए बराबर अड़तालीस, तो चार से काट सकते हो, चार एकम चार, चार दूनी आठ, मतलब ए बराबर जो है बारह मीटर हो गए। और वर्ग में अगर भुजा पता चल जाए तो फिर आप कुछ भी पूछ लो। क्या पूछ रहे हैं, कह रहे हैं उसी प्लाट और उसी प्लाट पर टाइल लगवाने के लिए कीमत क्या होगी यदि टाइल लगवाने की दर बीस रुपया प्रति मीटर स्क्वायर हो। अब देखना, अब इसी प्लाट पर हमको टाइल लगवाना है और टाइल का जो रेट है वो बीस रुपया प्रति मीटर स्क्वायर है। और जैसे ही यहाँ पर मीटर स्क्वायर लगा, हम समझ गए कि यहाँ पर क्षेत्रफल होगा। भाई टाइल तो क्षेत्रफल पर ही लगेगा ना, दीवारों पर ऐसे ऐसे जो है उस पर थोड़ी लगा दोगे, क्षेत्रफल जितना होगा एरिया उसी पे तो टाइल लगाएंगे हम लोग। तो बस टाइल लगाने के लिए हमें क्षेत्रफल निकालना पड़ेगा और अगर भुजा बारह है तो क्षेत्रफल होता है भुजा स्क्वायर, मतलब बारह का वर्ग एक सौ चवालीस मीटर स्क्वायर। तो क्षेत्रफल हो गया एक सौ चवालीस मीटर स्क्वायर। एक मीटर स्क्वायर के बीस रुपये, तो एक सौ चवालीस मीटर स्क्वायर के कितने रुपए, बस बीस से गुणा कर दो तो आप दो ये दो चक्कू आठ, दो चक्कू आठ, दो एक कम दो, अट्ठाईस सौ अस्सी रुपया आप हमें निकाल कर देंगे, ठीक है, टाइल लगवाने का, या हम देंगे, ठीक है, जो भी टाइल लगवाए, ठीक है। तो ये आपका सवाल था, अच्छा सवाल था और बड़े बेसिक तरीके से प्यार से लगाया है, उम्मीद है समझ में आया होगा। क्वेश्चन नंबर सैंतीस, सैंतीस में हमसे कहा जा रहा है कि दो वर्गों के परिमाप क्रमशः चालीस सेंटीमीटर और बत्तीस सेंटीमीटर हैं। उस तीसरे वर्ग का परिमाप जो है जिसका क्षेत्रफल इन दोनों वर्गों के क्षेत्रफलों के अंतर के बराबर है। वाह, दो वर्ग हैं हमारे पास और परिमाप क्रमशः चालीस और बत्तीस है। एक वर्ग का परिमाप चालीस है, दूसरे वर्ग का परिमाप बत्तीस है और तीसरे वर्ग का परिमाप हमसे पूछ रहे हैं। जो, जो तीसरा वर्ग बना है वो इनके क्षेत्रफलों, जो क्षेत्रफल होगा इनके क्षेत्रफलों का अंतर, इनके क्षेत्रफलों के अंतर, और क्या दिया गया था, और चालीस है और बत्तीस है, उस तीसरे वर्ग का परिमाप क्या होगा जिसका क्षेत्रफल इन दोनों वर्गों के क्षेत्रफल के अंतर के बराबर है। कह रहे हैं इसका जो क्षेत्रफल है वो इनके अंतर के बराबर है यहाँ पर। तो जाहिर सी बात है जो यहाँ पर वर्ग है, एक वर्ग ये है, दो वर्ग हैं, एक वर्ग नंबर एक, वर्ग नंबर दो एंड वर्ग नंबर तीन, इसके हमें परिमाप बताना है। और ये यहाँ पर जो हमने लिखा है ये परिमाप है, लिख देते हैं सारी बातें अच्छे समझ आएंगे, लेकिन जब हमको एग्जाम में करना होगा तो ये नौटंकी नहीं चलेगी। तो वर्ग का परिमाप क्या होता है, फोर ए, तो मतलब फोर ए बराबर चालीस, तो ए बराबर दस। सेम इसी प्रकार फोर ए बराबर बत्तीस, तो ए बराबर आठ। मतलब अगर आपकी इस वर्ग की भुजा दस है तो इसका क्षेत्रफल पता क्या होगा, सौ।
अगर इस वर्ग की भुजा आठ है तो इसका क्षेत्रफल बता भैया क्या होगा, चौंसठ। और सौ और चौंसठ का अंतर क्या होगा, अंतर क्यों कर रहे हो, अरे कहा गया सवाल में सौ चौंसठ का अंतर होता है छत्तीस, और ये छत्तीस पता किसके बराबर होगा, इस वर्ग के बराबर होगा। इस वर्ग का, इस वर्ग का हमें परिमाप बताना है, तो इस वर्ग की भुजा मान लेते हैं ए है, तो अगर बड़ा ए है तो इसका क्षेत्रफल क्या होगा, ए स्क्वायर होगा, जो छत्तीस के बराबर होगा। तो ए स्क्वायर बराबर छत्तीस, तो ए बराबर छः। अगर ए छः है तो इसका परिमाप छः चौक चौबीस होगा, क्योंकि परिमाप होता है फोर है। बस यही हमारा आंसर है, ठीक है। बस इधर उधर घूमना था, है नहीं, ये यहाँ पर समझना, क्योंकि हमसे सवाल में बोला गया है कि जो तीसरा वर्ग है जिसका जो क्षेत्रफल होगा इनके दोनों के क्षेत्रफलों के अंतर के बराबर होगा। तो इनके दोनों का क्षेत्रफल निकाल लिया जिसका अंतर छत्तीस आया और वो इस वाले क्षेत्रफल के बराबर था, तो ए स्क्वायर बराबर छत्तीस, तो ए बराबर छः। जब ए छः आ गया तो परिमाप पूछ रहे थे तो छः चौक चौबीस हो जाएगा, ठीक है, done. We will discuss next question, question number thirty eight. Total चालीस क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, मतलब चालीस नंबर तक, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थर्टी एट, ए भुजा वाले वर्ग के क्षेत्रफल व ए भुजा वाले समबाहु त्रिभुज के क्षेत्रफल का अनुपात क्या होगा। कह रहे हैं एक ए भुजा वाले वर्ग के क्षेत्रफल और ए भुजा वाले समबाहु त्रिभुज के क्षेत्रफल के वर्ग का अनुपात क्या होगा। मतलब हमसे कहा जा रहा है कि एक वर्ग है जिसकी भुजा ए है और एक समबाहु त्रिभुज भी है जिसकी भुजा ए है, तो इनके क्षेत्रफलों का अनुपात क्या होगा। तो वर्ग का क्षेत्रफल होता है ए स्क्वायर अनुपात समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल होता है अंडर रूट तीन बटे चार गुणे भुजा स्क्वायर, अगर भूले ना हो तो। तो ए स्क्वायर ए स्क्वायर कटा, हमारे पास होता है एक बटे अंडर रूट तीन बटे चार, और चार की गुणा इधर हो जाएगी, चार अनुपात अंडर रूट तीन, ये आंसर है। ओके, कितना टाइम लगा, लेकिन अगर आप भूल गए अंडर रूट तीन बटे चार था कि दो, तो, तो हो गया ना काम। तो ये चीज़ ध्यान रखना है आपको। चलो क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन। एक भाई आप लोगों से रिक्वेस्ट है, पूरा वीडियो देखा करो और सभी दोस्तों के साथ शेयर कर दिया करो, क्योंकि अगर आप सोच रहे हो कि हमारे साथ थोड़ा आप सहयोग नहीं करेंगे तो हम आपके साथ कैसे रेगुलर रह पाएंगे, ठीक है भाई। अब हमारी भी जो है कुछ खर्चे हैं, कुछ स्टूडियो के खर्चे हैं, कुछ जो है कापी किताबों के खर्चे हैं, है ना, सारी चीज़ें हैं लॉकडाउन में। अगर इस चीज़ को थोड़ा, और इसमें मिलता क्या है, थोड़ा बहुत एडवर्टाइजमेंट का आ जाता है, और बाकी हम आपसे कोई चार्ज भी एक्स्ट्रा क्लासेस का नहीं ले रहे हैं, ठीक है। तो आप थोड़ा ध्यान रखो, अपने दोस्तों के साथ शेयर करो, ज़्यादा से ज़्यादा फैलाओ। आप सभी लोग दस बारह लोग हो और जो बड़े प्यारे कमेंट्स करते हैं हमें, आपको बहुत ही अच्छा लगता है, उन सभी से मेरा रिक्वेस्ट है खूब अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और उनसे शेयर कराएं। कमेंट्स क्या करो जिससे हम आपके नाम जो है याद रख पाएँ, ठीक है।
और रिप्लाई भी करते हैं आप सभी लोगों का। और कभी कभी मुलाकात हुई तो आपको ज़रूर याद रखेंगे और आपका नाम याद रखेंगे, ठीक है। भाई फेस पहचान लेंगे कि भाई आप ये लो, ठीक है, तो आपको भी अच्छा लगेगा और हमें भी। तो ठीक है, क्वेश्चन नंबर 39, एक वर्ग का परिमाप आयत के परिमाप का एक चौथाई है। कह रहे हैं कि जो एक वर्ग है इसका जो परिमाप है वो आयत के परिमाप का एक चौथाई। देखो कितने ढंग से जो है बताने की कोशिश करते हैं। यदि वर्ग का परिमाप 44 है तो देखो वर्ग का परिमाप 44 है तो ये वर्ग को हटाकर यहाँ 44 लिखो। वर्ग का परिमाप 44 सेंटीमीटर है, आयत की लंबाई 51 सेंटीमीटर है, तो आयत की चौड़ाई व वर्ग की भुजा में अंतर बताओ। तो आयत की, आयत का परिमाप क्या होता है, 2, लंबाई हमको पता है इक्यावन, चौड़ाई नहीं पता, उसको ऐसे रहने दो, गुणे में एक बटे चार तो शुरू में कहा गया था। अब पूछा गया है कि आयत की जो चौड़ाई जो हमको नहीं पता है उसकी और वर्ग की भुजा में क्या अनुपात होगा। तो वर्ग की भुजा कैसे निकालोगे, वर्ग का परिमाप है 44, तो वर्ग का परिमाप क्या होता है फोर ए बराबर चवालीस, ए बराबर ग्यारह। तो लो भाई वर्ग की भुजा आ गई और आयत की जो चौड़ाई है वो यहाँ से आ जाएगी। ये कहाँ से लाए, ये सवाल ने कहा था कि वर्ग का परिमाप 44 है, तो फोर ए होता है वर्ग का परिमाप, तो फोर ए बराबर चवालीस, ए बराबर ग्यारह आ गया। और ये आयत का परिमाप आपने कैसे लिख दिया, क्योंकि आयत का परिमाप होता है टू एल प्लस बी, तो एल का मान दिया गया है और बी हमसे पूछा गया है, ठीक है। तो दो से काट देते हैं, आप बाईस आ जाएगा और चार की गुणा इधर करो तो बाईस चक्कू अट्ठासी बराबर इक्यावन प्लस बी, इक्यावन को इधर लाओ घटाने के लिए अट्ठासी माइनस इक्यावन बराबर बी, तो आठ में से एक जाएगा सात, आठ में से पाँच जाएगा सैंतीस, सैंतीस बी बराबर सैंतीस। कह रहे हैं चौड़ाई और भुजा में अंतर बताओ, तो सैंतीस और ग्यारह में मेरे भाई कितना अंतर है बताओ, सैंतीस और ग्यारह में कितना अंतर है बता सकते हो। तो सात में से एक गया छः और तीन में से एक गया दो, छब्बीस। तो अगर ये सेंटीमीटर में है तो छब्बीस सेंटीमीटर, अगर ये मीटर में है तो छब्बीस मीटर, ठीक है। सेंटीमीटर में था तो छब्बीस सेंटीमीटर हो गया, इक्यावन सेंटीमीटर था। चलो क्वेश्चन नंबर लास्ट डिस्कस करते हैं, चालीस नंबर क्वेश्चन। यदि किसी वर्ग का विकर्ण तीन सेंटीमीटर है, कह रहे हैं यदि किसी वर्ग का जो विकर्ण है ये ए रूट टू होता है, वो बराबर है तीन के, मतलब तीन सेंटीमीटर है। वर्ग की एक भुजा पर बनाए गए समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या होगा? वर्ग की एक भुजा पर बनाए गए समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या होगा? मान लेते हैं यहाँ पर एक हमसे एक समबाहु त्रिभुज बनाया गया है, चाहे इस पर बना लो, चाहे इस पर बना लो, चाहे इस भुजा पर, कहीं भुजा बना लो। अच्छा, समबाहु त्रिभुज है, प्रत्येक भुजा बराबर होती है, मतलब जितनी ये भुजा होगी उतनी ये होगी, उतनी ये होगी। तो ये वर्ग का विकर्ण दिया गया है, तो वर्ग की भुजा पहले निकाल लो। तो वर्ग का विकर्ण ए रूट टू बराबर तीन, तो ए बराबर आ गया तीन बटे अंडर रूट दो।
तो ये वर्ग की भुजा है और जितनी वर्ग की भुजा होगी वही समबाहु त्रिभुज की भुजा हो जाएगी। क्यों? क्योंकि वर्ग की भुजा पर ही समबाहु त्रिभुज बना है। समबाहु त्रिभुज का मतलब, समबाहु त्रिभुज का मतलब है सभी भुजाएं बराबर त्रिभुज की, जो अगर आप पढ़ चुके हो। तो ए बराबर तीन बटे अंडर रूट दो आ गया है। और समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल पूछ रहे हैं, तो समबाहु त्रिभुज का जो क्षेत्रफल होता है भाई वो अंडर रूट तीन बटे चार गुणे भुजा स्क्वायर होता है। भुजा का मान है तीन बटे अंडर रूट दो गुणे तीन बटे अंडर रूट दो। बार क्यों लिख लिया? क्योंकि दो बार इसलिए लिख लिया, भुजा स्क्वायर करना है। तो बस तीन तिया नौ और ये अंडर रूट तीन ऐसे रखो। अब अंडर रूट दो गुणे अंडर रूट दो, दो होता है और नीचे चार, तो चार दूनी आठ, यही आंसर हो जाएगा। अगर ये सेंटीमीटर है तो ये सेंटीमीटर स्क्वायर, नौ अंडर रूट तीन आठ सेंट बटे आठ सेंटीमीटर स्क्वायर, ये अपना राइट आंसर है। उम्मीद है आपको ये बात समझ में आ गई होगी। तो थैंक यू, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। आप सभी लोगों को अपने दोस्तों के साथ शेयर करना है, सभी को लाइक करके जाना है, जितने भी देख रहे हो बादर लाइक करके जरूर जाना है आप सभी लोगों को, ठीक है। और पूरा 360 पे देखना है, ये चीज़ आप समझ के चलो और मेहनत करो। किसी को कोई समस्या हो तो आप हमारे छोटे भाई बड़े भाई जैसा भी समझें, आप हमारे साथ डिस्कस कर सकते हैं, ठीक है। जितना मुझे एक्सपीरियंस है या नॉलेज है मैं आपको उस हिसाब से बता दूंगा, नहीं पता है तो नहीं बताऊंगा, ठीक है। तो थैंक यू, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में।